तो दोस्तों, आज हो गई है तीस सितंबर और जो बड़ी खबरें हैं, मुख्य समाचार हैं, एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी अपडेट्स आप तक आगे इसी video के माध्यम से पहुंचाएँगे। ये वो खबरें हैं जो गोदी मीडिया आप तक नहीं पहुंचाता है। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा निवेदन है कि अगर आप लोग भी यूपी के आने वाले विधानसभा चुनाव में सीधे तौर पर सत्ता परिवर्तन की लहर को देखते हैं तो अब इस video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में किसानों के समर्थन में कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जय जवान जय किसान। तो आइए दोस्तों, पहली बड़ी खबर बताते चलें। बड़ी खबर दोस्तों सामने निकल के आ रही है, अमित शाह से मिले हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह। भाजपा में शामिल होने और कृषि मंत्री बनाए जाने की अटकलें हो चुकी हैं तेज। आप लोगों को बताते चलें, पंजाब के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह के कांग्रेस छोड़ने की अटकलें लगातार जारी हैं। इस बीच अमरिंदर सिंह बुधवार को गृह मंत्री अमित शाह से मिलने के लिए उनके घर पहुंचे। दोनों नेताओं के बीच में करीब यहां पर 45 मिनट तक बातचीत हुई है। माना जा रहा है कि अमित शाह ने अमरिंदर सिंह से भाजपा में शामिल होने को लेकर के यहाँ पर चर्चा की है। इस बीच कुछ रिपोर्ट्स में यह भी कहा गया है कि अमरिंदर सिंह दिल्ली में कांग्रेस के बागी जी ट्वेंटी थ्री गुट के नेताओं से भी मुलाकात कर सकते हैं। और वहीं माना जा रहा है कि पंजाब में विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए भाजपा अमरिंदर सिंह को केंद्रीय कृषि मंत्रालय भी सौंप सकती है। इसके बाद पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कृषि कानूनों को लेकर के किसानों की समस्या को सुलझाने के लिए आगे आ सकते हैं, ऐसा यहाँ पर रिपोर्ट्स में लगातार दावा किया जा रहा है। और यहाँ पर बीजेपी कृषि मंत्री बना सकती है कैप्टन अमरिंदर सिंह को। दोस्तों एक और बड़ी खबर बताते चलें, आरजेडी ने बताया है दो सीट का फार्मूला जिससे तेजस्वी यादव बन सकते हैं बिहार के मुख्यमंत्री, नीतीश कुमार को देना होगा इस्तीफा। आप लोगों को बताते चलें, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के राष्ट्रीय जनता दल ने कुशेश्वर स्थान और तारापुर सीट पर अपना दावा ठोक दिया है। हालांकि यह भी कहा है कि अंतिम निर्णय महागठबंधन को ही करना है। आप लोगों को बताते चलें, उपचुनाव की तारीख का ऐलान होते ही सियासी बयानबाजी अब तेज हो गई है। दोनों ही सीटों पर 30 अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे। बड़ा बयान देते हुए आरजेडी के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने पटना में कहा है कि हम कुशेश्वर स्थान और तारापुर सीट जीत करके बिहार में सरकार बना लेंगे। लालू प्रसाद यादव के छोटे बेटे तेजस्वी यादव राज्य के नए मुख्यमंत्री होंगे और नीतीश कुमार को सीएम पद से इस्तीफा देना होगा और जल्द ही हम यहां पर बहुमत जुटाने वाले हैं, ऐसा दावा कर दिया है आरजेडी के नेता मृत्युंजय तिवारी ने। दोस्तों एक और बड़ी खबर जान लेते हैं।
क्या नया मोड़ लेगी सांसद वरुण गांधी की सियासत? अपनी ही सरकार के खिलाफ ट्वीट करने के लिए क्यों हुए हैं मजबूर? आप लोगों को बताते चलें, यूपी में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले नेताओं में भगदड़ मची हुई है। लोग अपनी सुविधा के अनुसार नई पार्टी का दामन थामने में यहाँ पर लगे हैं। इस बीच संगठन और सरकार से नाराज चल रहे भाजपा के नेता वरुण गांधी ने KisanMahapanchayat के लिए मुजफ्फरनगर में एकत्र हुए प्रदर्शनकारी किसानों को हमारे अपने लोग बता करके उनके दर्द को समझने का प्रयास किया है। यूपी विधानसभा चुनाव से पहले जारी किसानों के आंदोलन को लेकर के लगातार दूसरी बार वरुण गांधी का रुख भारतीय जनता पार्टी में बढ़ती बेचैनी का संकेत देता है। हालांकि कई Bjp नेताओं का इस पर कहना है कि वरुण गांधी अपनी मां मेनका गांधी को हटाए जाने के बाद से ही Bjp से नाराज चल रहे हैं, क्योंकि उनको उम्मीद थी कि मोदी के दूसरे विस्तार में मां को जरूर जगह मिलेगी और वहीं ऐसा नहीं हुआ और जिसके चलते सरकार की अनदेखी से यहां पर नाखुश हैं वरुण गांधी। भाजपा के एक वरिष्ठ नेता के अनुसार वरुण गांधी की टिप्पणी पार्टी के साथ उनकी बढ़ती नाखुशी को यहां पर उजागर करती है। ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि लगातार Bjp के सांसद वरुण गांधी अपनी ही पार्टी से चल रहे हैं नाराज। एक और बड़ी खबर बताते चलें, यूपी में बढ़ते अपराध के मामले में झूठ बोलते हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उन्हें नहीं है आंकड़ों की सही जानकारी, akhilesh yadav का जोरदार हमला। यूपी में बढ़ते अपराधों को लेकर के सपा के अध्यक्ष एवं यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav ने प्रदेश की योगी सरकार पर जोरदार हमला बोला है। akhilesh yadav ने कहा है कि Bjp सरकार में यूपी के अंदर लगातार अपराध बढ़े हैं। मुख्यमंत्री अपराध के मामले में झूठ बोलते हैं, उन्हें एनसीआरबी के आंकड़ों की सही जानकारी ही नहीं है, वे एनसीआरबी का रिकॉर्ड नहीं देखते हैं। महिलाओं पर सबसे ज़्यादा अत्याचार और अन्याय यूपी में हो रहा है। ये यहाँ पर akhilesh yadav ने योगी आदित्यनाथ की सरकार को घेरा है कानून व्यवस्था के मुद्दे पर और कहा है कि यूपी के अंदर पूरी तरह से जंगलराज कायम हो चुका है। दोस्तों ये कहना है akhilesh yadav का। एक और बड़ी खबर बताते चलें, राहुल गांधी का pmmodi पर जोरदार हमला, कहा वे लोगों के बीच के रिश्ते को तोड़ते हैं, जोड़ना मेरा काम है। आप लोगों को बताते चलें, कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने पीएम नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए आरोप लगाया है कि वे भारत के लोगों के बीच के संबंधों को तोड़ रहे हैं। राहुल गांधी ने कहा है कि वे कहते हैं कि भारत एक क्षेत्र है, हम कहते हैं कि भारत लोग हैं, रिश्ते हैं। यहाँ हिंदू, मुस्लिम और सिख के बीच, तमिल, हिंदी, उर्दू, बंगाली के बीच का संबंध है। पीएम के साथ मेरी समस्या यह है कि वह इन रिश्तों को लगातार तोड़ रहे हैं। केरल में एक कार्यक्रम के दौरान राहुल गांधी ने कहा है कि अगर पीएम भारतीयों के बीच के संबंध तोड़ रहे हैं तो वह भारत के विचार पर हमला कर रहे हैं, इसलिए मैं उनका लगातार विरोध करता हूं और जिस तरह वह भारतीयों के बीच के रिश्ते को तोड़ते हैं उसी तरह भारत के लोगों के बीच सेतु का निर्माण करना मेरी प्रतिबद्धता, मेरा काम है, मेरा कर्तव्य है। ये दो टूक कहना है राहुल गांधी का और जबरदस्त तरीके से घेरा है केंद्र की मोदी सरकार को। एक और बड़ी खबर जान लेते हैं।
गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री फलेरियो टीएमसी में हुए हैं शामिल, बोले भाजपा की विभाजनकारी नीतियों को हराना ही मेरा मुख्य उद्देश्य है। आप लोगों को बताते चलें, CongressParty से इस्तीफा देने के बाद गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री फलेरियो तृणमूल कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। इस अवसर पर ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी भी मौजूद रहे और वहीं इस दौरान कुल यहां पर 10 नेताओं ने टीएमसी की सदस्यता ग्रहण की है। आप लोगों को आगे बताते चलें, पूर्व मुख्यमंत्री फलेरियो ने कहा है कि टीएमसी में शामिल होने के पीछे मेरा मुख्य उद्देश्य भाजपा और उसकी विभाजनकारी नीतियों, नफरत और प्रतिशोध की संस्कृति को हराना है। भारत पूरी तरह से आर्थिक मंदी की चपेट में है। उन्होंने कहा है कि आज मैं दीदी के साथ यात्रा शुरू कर रहा हूं क्योंकि गोवा को एक विश्वसनीय विकल्प की बहुत ज़रूरत है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री फलेरियो टीएमसी में शामिल हुए हैं। एक और बड़ी खबर बताते चलें, पंजाब में दो किलोवाट तक बिजली कनेक्शन वाले उपभोक्ताओं को मिला है तोहफा। सीएम चन्नी ने बकाया बिजली बिल माफ करने का कर दिया है बड़ा ऐलान। आप लोगों को बताते चलें, बिजली बिल को लेकर के राजनीति करने वाली आम आदमी पार्टी को पंजाब की कांग्रेस सरकार ने एक बड़ा झटका दे दिया है। दो किलोवाट तक बिजली कनेक्शन वाले उपभोक्ताओं को राज्य सरकार ने एक बड़ा तोहफा दिया है। आप लोगों को बताते चलें, कांग्रेस सरकार ने दो किलोवाट तक बिजली कनेक्शन वाले उपभोक्ताओं का बिजली बिल यहां पर माफ कर दिया है। राज्य सरकार के इस फैसले के मुताबिक तिरपन लाख गरीब परिवारों के 1200 करोड़ के बिजली बिल का भुगतान किया जाएगा। पंजाब सरकार के इस फैसले ने आम आदमी पार्टी के एजेंडे पर पानी फेर दिया है। पंजाब समेत कई राज्यों में आम आदमी पार्टी ने फ्री बिजली देने का वादा किया था, लेकिन यहां पर कांग्रेस सरकार ने दे दिया है तगड़ा झटका। दोस्तों, इस समय की आज की सभी बड़ी खबरें थी जो हमने आप लोगों तक पहुंचाई हैं U&V के माध्यम से। अगर आप लोगों को ये video पसंद आया हो तो इस video को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस video को शेयर कीजिएगा ताकि आप सभी के दोस्त भी इन खबरों को जान सकें। video देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।